हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आपको चैप्टर ट्वेल्व मनी में पढ़ाएँगे exercise twelve point two. Okay, so take your pencil and open your notebook and book. सभी ने ओपन कर ली। अब सबसे पहले डेट मेंशन कीजिए, आज की डेट क्या है बच्चों, जो भी आज की डेट है वो आप लिखिए। इसके बाद आप लिखेंगे एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू एंड लिखिए एट द फॉलोइंग. सभी बच्चों ने लिख लिया है। क्वेश्चन नंबर वन बच्चों, ये है रुपए एंड पैसे। जैसे अभी आपने इससे पहले रुपए एंड पैसे साथ में काउंट किए थे या आपने क्वाइंस एंड रुपीज़ काउंट किए थे, आज आपको करना क्या है, पैसे दिए गए हैं तो पैसे one rupees is equal to कितने पैसे होते हैं बच्चों, हंड्रेड पैसे। और मैंने आपको ये भी लर्न कराया है कि वन रुपीज़ में फिफ्टी पैसे के टू कॉइन्स, ट्वेंटी फाइव पैसे के फोर कॉइन्स एंड टेन पैसे के टेन कॉइन्स होते हैं। ओके, तो अब आप चलिए, जैसे क्वेश्चन लिखा है, जिस तरीके से लिखे है ना नंबर पैसे, उनको वैसे ही लिख दीजिए और इनको काउंट करना है। ये आपको वर्क अपनी बुक में ही फिल करना है बेटा। जैसे लिखा है ट्वेंटी फाइव पैसे प्लस ट्वेंटी फाइव पैसे, है ना, तो अब इनको जब आप प्लस करोगे तो आंसर कितना आएगा, फिफ्टी पैसे। कैसे, five plus five ten, ten के zero and two plus two. Okay, अब इसमें कैरी वन कर देंगे तो फाइव हो जाएगा, तो टोटल कितने पैसे हो जाएँगे, फिफ्टी पैसे। तो अब आप जानेंगे ना कि twenty five plus twenty five पैसे जब मिलेंगे तो कितने पैसे हो जाएँगे आपके पास टोटल, फिफ्टी पैसे। ओके, अब इसी प्रकार से दिया है ट्वेंटी फाइव पैसे प्लस फिफ्टी पैसे। बच्चों इनको भी प्लस कीजिए तो यहाँ पर कितने हो जाएँगे, ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टी पैसे is equal to seventy five पैसे होते हैं ना। कितने पैसे आपको लिखना है, सेवेंटी फाइव पैसे। अब हम पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, जिसमें आपको करना है सेवन पैसे प्लस उन्नीस पैसे, नाइनटीन जिसको बोलते हैं, है ना।
हाँ तो बच्चों ये रुपए हैं, पहले आपने पैसे प्लस किए थे, अब आपको बताने रुपीस को। ओके, तो आप जब इनको आप प्लस करेंगे तो क्या लिखेंगे? रुपीस। जैसे seven rupees plus nineteen rupees, seven plus nine कितने हो जाएंगे बच्चों? सिक्सटीन होते हैं ना। सिक्सटीन के आप सिक्स लिखिए और जब वन में वन प्लस करेंगे तो टू, यानी आप बताइए कि nineteen plus seven is equal to twenty six rupees हो जाएंगे ना। अच्छा, अब हम देखते हैं fifty two plus twenty seven rupees है, तो अब आप इनको भी काउंट प्लस कर लीजिए और प्लस करने के बाद रुपीज़ में आंसर दीजिएगा। तो अब समझ में आया कि रुपए को रुपए से प्लस किया है और पैसे को पैसे से, ठीक। तो काउंट करने के बाद टोटल जब अमाउंट आएगा बच्चों तो उनको जब पैसे को काउंट करोगे तो आ, उसका अमाउंट पैसे भी लिखिए और जब रुपए को काउंट कीजिए तो उनका अमाउंट रुपए में लिखना है। ओके, तो आप सब लोग जल्द से जल्द अपना वर्क कंप्लीट कीजिए और हमें यहाँ करेक्शन के लिए तुरंत सेंड कीजिए और मुझे सभी बच्चों का वर्क चाहिए। Okay, bye bye, have a nice day.